यूपी की सियासत में बहुत बड़ी हलचल हुई है। बाहुबली और राजनीति में माहिर खिलाड़ियों में से एक माने जाने वाले Raja Bhaiya को बीजेपी ने साध लिया है। Raja Bhaiya ने इस लोकसभा चुनाव में बीजेपी को सपोर्ट करने का मन बनाया है। आपको बता दें कि Raja Bhaiya को साधने का काम किसी और का नहीं, बल्कि भारतीय जनता पार्टी के चाणक्य कहे जाने वाले Amit shah का है। केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah रविवार यूपी के प्रतापगढ़ में कुंडा के बाहुबली विधायक रघुराज प्रताप सिंह उर्फ Raja Bhaiya के गढ़ में जनसभा में होंगे। आपको बता दें कि जनसत्ता दल लोकतांत्रिक पार्टी के अध्यक्ष Raja Bhaiya ने Amit shah से मुलाकात की थी। इस मुलाकात के अगले दिन ही जौनपुर के पूर्व बाहुबली सांसद धनंजय सिंह ने बीएसपी के टिकट पर अपनी पत्नी श्रीकला रेड्डी को चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया था। इसके अलावा Raja Bhaiya ने इस बार कौशाम्बी सीट पर अपनी पार्टी का कोई उम्मीदवार भी मैदान में नहीं उतारा है। Raja Bhaiya लखनऊ भी गए। Amit shah की सभा से कुछ घंटे पहले ही Raja Bhaiya ने लखनऊ पहुंच जाने को लेकर लगातार चर्चाओं का बाजार गर्म रहा था। Raja Bhaiya और बीजेपी दोनों ही एक दूसरे का हाथ और साथ थामने पर नफे नुकसान का आकलन शायद कर चुके हैं।